हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Lakshay. तो हम आ चुके हैं हमारे OS के लेक्चर नंबर 14 पर और आज हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ रियल लाइफ इंप्लीमेंटेशन वाले Scheduling Algorithms, ठीक है। अब तक जो हमने डिस्कस किया था, जैसे कि एसजेएफ हो गई हमारी, FCFS हो गई, आरआर एल्गोरिदम हो गई, ये सारी एल्गोरिदम जो थी ये सिंपल सिंपल एल्गोरिदम थी, ठीक है। बट जो आजकल यूज़ हो रहा है, जो कि OS में एक्चुअली इंप्लीमेंट होती हैं, वो डायरेक्टली इनको नहीं इंप्लीमेंट कर देते हम कि सीधा ही आरआर आपकी उठा के इंप्लीमेंट कर दी। कुछ अलग तरीके से ऑप्टिमाइज्ड वे में इनको इंप्लीमेंट किया जाता है, उसको आगे स्टडी करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें आता है हमारा multi level, multi level queue scheduling. इसको मैं शॉर्ट में MLQ बोल देता हूँ, ठीक है। अब देखो हम क्या करते हैं, हमें पता है हमारे सिस्टम में ना कुछ तीन टाइप की प्रोसेसेस होती हैं, तीन टाइप की प्रोसेस होती हैं। पहली सिस्टम प्रोसेसेस, ठीक है, जो कि क्रिएटेड बाय होती है किससे, OS इनको क्रिएट करता है, ठीक है। जो सिस्टम की प्रोसेस हो गई, जैसे हमने बात करी थी एक इनिट प्रोसेस होती है जो कि कर्नल में सबसे पहले शुरू होती है, सबसे पहली प्रोसेस इनिट होती है। उसके अलावा मेरी बहुत सारी प्रोसेसेस होती हैं, नेटवर्क से रिलेटेड कुछ प्रोसेसेस होती हैं, ठीक है, वो सिस्टम प्रोसेसेस हैं। बेसिकली OS को या कर्नल को चलने के लिए जो इंपॉर्टेंट प्रोसेसेस है उनको मैं सिस्टम प्रोसेस बोल रहा हूँ। सेकंड होती है हमारी इंटरैक्टिव प्रोसेसेस। इंटरैक्टिव प्रोसेसेस कौन सी होती है? वो जो कि यूज़र की इनपुट चाहिए होती है जिन प्रोसेस को, ठीक है, इनको यूज़र इनपुट चाहिए होती है। जैसे मैं बताऊं, अगर आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड यूज़ कर रहे हो, ठीक है, तो उसमें अगर आप बेसिकली आपको वेट कर रहा होता है आईओ के लिए, राइट, तो इसमें आईओ की रिक्वायरमेंट होती है, यूज़र की इनपुट का वेट करती रहती है वो, इस टाइप की प्रोसेसेस। इसको मैं फोरग्राउंड प्रोसेस भी बोलता हूँ, ठीक है। फोरग्राउंड क्यों बोल रहा हूँ मैं? क्योंकि फ्रंट में बेसिकली यूज़र स्पेस में सबसे आगे आपको दिखाई दे रही होती है, जीयूआई पे सबसे आगे आपको दिखाई दे रही होती है, ठीक है, इसलिए मैं इनको इंटरैक्टिव प्रोसेस बोलता हूँ। यूज़र इनपुट इसमें रिक्वायर्ड होती है। तीसरी प्रोसेस जो है वो मेरी है बैच प्रोसेस। इसको मैं बैकग्राउंड प्रोसेस भी बोलता हूँ, ठीक है। बैकग्राउंड, ये बेसिकली बैकग्राउंड में चलती रहती है, इसके अंदर कोई यूज़र इनपुट नहीं चाहिए होती मुझे, ठीक है। No user input, no user input है तो ये बैकग्राउंड में चलती रहती है। जैसे हमने लास्ट लेक्चर में जब हम ऑर्फन प्रोसेस और ज़ॉम्बी प्रोसेस बना रहे थे तो एक चीज़ हमने देखी थी कि हम स्लीप वन लिख के या स्लीप हंड्रेड लिख के एंड में एम्परसेंट लगा देते थे। तो टर्मिनल पे लिनक्स सिस्टम में एम्परसेंट लगाने के बाद क्या होता है, वो बैकग्राउंड में चलती है प्रोसेस, ठीक है, वहाँ पे कोई इनपुट नहीं चाहिए उसको, बैकग्राउंड में चलती है और शांति से आपको नज़र भी नहीं आएगी सामने, ठीक है, इस टाइप की प्रोसेस होती है। तो अभी हमने क्या किया, हमारे पास अब तक जो हम पढ़ रहे थे पिछले Algorithms में, हम सीधा प्रोसेस पढ़ रहे थे, P one, P two, P three, इस टाइप की प्रोसेस। अब हमने क्या करा, प्रोसेस को डिवाइड कर दिया, ठीक है, नेचर के हिसाब से। ये तीन टाइप की नेचर की प्रोसेस होती है हमारे पास, सिस्टम प्रोसेस, OS की इंटरैक्टिव प्रोसेस, फोरग्राउंड प्रोसेस जिसको मैं बोल रहा हूँ, दूसरा बैच प्रोसेस, ठीक है। तो ये मेरी तीन टाइप की प्रोसेसेस होती हैं।
तो This video is sponsored by Crio, world's leading project driven platform to learn the latest technical skills. अगर आप इंटरेस्टेड हैं एसडीटी टाइप प्रोफाइल्स के अंदर या फिर क्यूए के बारे में आप सीखना चाहते हैं, so Crio is a platform for you. यहाँ पर आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बनाने वाले हैं and you will learn with practical work experience similar to a real job. Also you will build a diverse set of guided as well as independent work like professional projects to master API testing, DevOps, Selenium with Java and more. इतना ही नहीं, इनका प्रोग्राम जो एक प्लेसमेंट गारंटी के साथ आता है ताकि मेक श्योर कर सकें, डबल श्योर कर सकें कि आपकी प्लेसमेंट लग रही है एक अच्छी कंपनी के अंदर। At the end of their programs आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बना चुके होंगे जिससे कि आपका रिज्यूमे और इफेक्टिव हो जाएगा और आपका गिटहब पोर्टफोलियो और स्ट्रांग हो जाएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो एक वीक के फ्री ट्रायल का इनका प्रोग्राम आता है, आप ट्रायल ले सकते हैं और साथ ही साथ अश्योर्ड स्कॉलरशिप भी मिलती है। तो आपको करना क्या है, एक लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा और उस लिंक पर क्लिक करके आप मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट इनके प्रोग्राम पर अवेल कर सकते हैं, प्लेसमेंट ले सकते हैं और प्लेसमेंट लगने के बाद मुझे पार्टी दे सकते हैं। धन्यवाद।
अब मैंने क्या किया, इन तीन टाइप के प्रोसेसेस को, इन तीन टाइप के प्रोसेसेस के लिए तीन अलग अलग रेडी क्यू बना दी। यानी कि जो मेरी एक रेडी क्यू जिसको मैं बोल रहा था अब तक, रेडी क्यू रेडी क्यू हम जिस पर डिस्कशन कर रहे थे, उस रेडी क्यू को मैंने थ्री लॉजिकल डिविजन्स कर दिए उस रेडी क्यू के, based on the nature of process, ठीक है। अगर इसका एग्जांपल देखूँ तो नोट्स में डायरेक्टली बनाया हुआ हमने, ये देखो, ठीक है, कुछ ऐसा है ये। एक मेरी रेडी क्यू होगी एस पी क्यू, जिसको मैं सिस्टम प्रोसेस क्यू बोल रहा हूँ, आपकी I P queue, interactive process queue, batch queue, ठीक है। और इसकी प्रायोरिटी कुछ इस हिसाब से सेट की हुई है कि जो सिस्टम क्यू है उसकी प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा होगी, यानी कि सिस्टम क्यू जो है उसके अंदर जो प्रोसेसेस होंगी उनकी सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी होगी, ठीक है। उसके बाद आपकी इंटरेक्टिव आती है, फिर आपकी बैच प्रोसेस आती है। और सिस्टम एसपी जो क्यू है उसकी सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी क्यों होगी, क्योंकि वो सिस्टम प्रोसेस है, ठीक है। अब आप OS की प्रोसेस को ही प्रायोरिटी नहीं दोगे तो OS ढंग से काम कैसे करेगा, ठीक है। ये सिंपल लॉजिक है इसमें। इंटरेक्टिव प्रोसेस, उसके बाद यूजर प्रोसेसेस हमने डाल दी इसमें, उसके बाद बैच प्रोसेस बैकग्राउंड में, ये बैकग्राउंड में चल रही है, ठीक है। इससे हो सकती है कुछ इंपॉर्टेंट प्रोसेस भी हों ये, बट इसको हमने इसमें सबसे नीचे रखा हुआ है, ठीक है, लोएस्ट इसकी प्रायोरिटी है। और अब मैं इसमें क्या करूँगा, जो ये तीन क्यूज़ मैंने बना दिए हैं, S P Q, I P Q, तीसरा बैच प्रोसेस क्यू, ये जो तीन प्रोसेस मैंने बना दी हैं, इनकी ना सेपरेट खुद की अलग अलग Scheduling algorithm होगी, ठीक है। जो हमने अभी इतनी सारी एल्गोरिदम पढ़ी है ना, उनमें से कोई एक होगी। जैसे मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ कि एसपी हमने, एसपी हमारी हो गई, मान लो इसको मैं राउंड रॉबिन से कर रहा हूँ, इसको भी मैं राउंड रॉबिन से कर रहा हूँ, बट बीपी में मैंने FCFS लगा दिया, ठीक है। ये मेरा एक एग्जाम्पल हो सकता है।
चलिए अब ये चीज़ें वर्क कैसे करती हैं। कोई भी प्रोसेस मान लो आई हमारे पास, ठीक है, एक एग्जांपल लेते हैं इधर। कोई भी प्रोसेस मेरी आई, पी वन पी टू, ऐसे बहुत सारी प्रोसेस आ रही हैं, तो मैं क्या करूँगा, based on the nature of that process, nature के बेस पे, ठीक है, उसकी मेमोरी साइज कितना रिक्वायर करेगी, उसकी प्रायोरिटी क्या है, उस हिसाब से मैं किसी एक क्यू में उस प्रोसेस को डाल दूंगा, ठीक है। यानी कि कोई मान लो पी वन प्रोसेस आई मेरे पास, पी वन प्रोसेस आई, तो इनमें से किसी एक क्यू में वो चली जाएगी, ठीक है, और परमानेंटली वो उसी क्यू में रहेगी वो, ठीक है। एक बार उस क्यू में चली गई तो उसी क्यू में रहेगी वो, क्यों सिस्टम प्रोसेस है, मैं उसको सिस्टम एस पी क्यू में ही डालूंगा, ठीक है। तो एक बार मैं डिसाइड करूंगा, OS बेसिकली डिसाइड करेगा और उस क्यू में उसको बेसिकली पुश कर देगा। अब उसके बाद क्या होगा, वो उसी पर्टिकुलर क्यू में अपना स्केड्यूलिंग होती रहेगी depending upon algorithm you have applied to that particular queue, ठीक है। तो अभी हमने देख लिया कि तीन अलग अलग क्यूज हैं, अलग अलग उनकी सेपरेट Scheduling algorithm है, बट इन क्यू के बीच में कैसे स्केड्यूलिंग होगी, ठीक है। इस क्यू के बीच में, यानी कि जो तीन क्यू हैं हमारे पास, तीनों अलग अलग जो क्यूज हैं हमारे पास, इसको मैं इधर ही ड्रॉ कर दूँ तो, ठीक है, ये जो तीन अलग अलग क्यू हैं, इनमें इनके इन बिटवीन इसमें कौन सी Scheduling algorithm होगी, ठीक है। इनके बीच में एक फिक्स्ड प्रायोरिटी की Pre-emptive Scheduling लगी होती है, ठीक है, जो हमने पढ़ा था ना, priority scheduling लगी होती है इसमें, उसका प्रीएम्प्टिव वर्जन होता है जिसमें कि फिक्स्ड प्रायोरिटी है। और वो फिक्स्ड प्रायोरिटी क्या है, वो फिक्स्ड प्रायोरिटी है कि एसपी की सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी, फिर आईपीक्यू की प्रायोरिटी, फिर बीपीक्यू की प्रायोरिटी। इसका डायग्राम यहाँ पे हमने बना दिया है, इस तरीके से प्रायोरिटी आपकी जारी होगी, सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी इसकी है, फिर सबसे कम प्रायोरिटी इसकी है, ठीक है। तो ये हो गई आपकी। अब इस केस में क्या होगा, मान लो कोई पी वन प्रोसेस आई, ठीक है, ये न्यू प्रोसेस है कोई, और P two process already CPU को स्केड्यूल्ड है, बट ये पी टू प्रोसेस एक बैच प्रोसेस है, ये एक बैच प्रोसेस है। तो इस केस में क्या होगा, क्योंकि बैच प्रोसेस की सबसे, यानी बैच क्यू की ही इटसेल्फ सबसे कम प्रायोरिटी है, और जो नई प्रोसेस आई, मान लो कि वो एक आईपी प्रोसेस है, इंटरेक्टिव प्रोसेस है, तो मैं क्या करूँगा, अभी करंटली पी टू जो कि बीपी है उसको मैं प्रीएम्प्ट कर लूँगा, और जो न्यू प्रोसेस है आईपी उसको मैं स्केड्यूल कर दूंगा, ठीक है। तो ये हो गया कि भाई बीपी क्यू की जो प्रायोरिटी है वो लोवेस्ट है इस केस में, आईपी क्यू की ज़्यादा है। सिमिलरली अगर कोई सिस्टम प्रोसेस आई तो आईपी प्रोसेस अगर कोई स्केड्यूल्ड होगी तो उसको मैं प्रीएम्प्ट कर लूँगा। तो इस तरीके से चीज़ें चलती हैं यहाँ पे। तो एक फिक्स्ड प्रायोरिटी है। अब मुझे एक बात बताओ, इस केस में क्या होगा कि जो सबसे टॉप लेवल की क्यू है, जिसको मैं एस पी क्यू बोल रहा हूँ, टॉप लेवल की क्यू में जितनी भी प्रोसेसेस हैं, जब तक वो ढंग से, यानी कि जब तक वो टर्मिनेट नहीं हो जाती या वेट में नहीं चली जाती, तब तक दूसरी प्रोसेस जो कि नीचे वाली interactive process and batch process है, इनको मौका नहीं मिलेगा। सोच के देखो, सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी मैंने इसको दे रखी है। priority scheduling जो हमने पढ़ी थी उसमें क्या हो रहा था, जो सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी होती है उसको सबसे ज़्यादा बेसिकली टाइम मिलता था सीपीयू का, लोएस्ट प्रायोरिटी को तो मौका तक नहीं मिल रहा था, ठीक है, कितना तगड़ा Convoy Effect था। तो इस केस में जो बैच प्रोसेस है वो सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा वो वेट करते रहेंगी, तो एवरेज वेटिंग टाइम जो होगा ओवरऑल वो ज़्यादा होगा इसमें। तो मैं कह सकता हूँ कि स्टारवेशन जैसी प्रॉब्लम यहाँ पर भी होगी। देखो हमने ऑप्टिमाइज़ करने की कोशिश करी है पूरी तरीके से कि जो रियल वर्ल्ड सिनेरियो है, बहुत सारी जो प्रोसेसेस हैं हमारी, उसको मैंने डिवाइड करने की कोशिश करी, कुछ ऑप्टिमाइजेशन लगाने की कोशिश तो करी, बट इस ऑप्टिमाइजेशन में कुछ अधूरापन है कि जो प्रायोरिटी जिस तरीके से हमने लगाई है ना, ये एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ है, क्योंकि इसमें एस पी क्यू की प्रोसेस को सबसे ज़्यादा बेसिकली CPU टाइम मिलेगा, बाकी इधर जो नीचे हैं बीपी को तो भूल ही जाओ, इस ये वाली सिचुएशन है। तो Indefinite waiting वाली जो प्रॉब्लम थी, सबसे तगड़ी Convoy Effect जिसको मैं बोल रहा था, वो भी यहाँ पर होगा, ठीक है। तो स्टारवेशन यहाँ पे होगी। तो इवन दो मैंने पूरी कोशिश करी, पूरी कोशिश करी कि थोड़ा सा ऑप्टिमाइज़ करी जाए चीज़ों को, बट यहाँ पर अभी भी थोड़ा काम बाकी है। नोट्स में नज़र डाल लेते हैं एक बार, नोट्स पे हमने सारी चीज़ें लिख दी हैं। Convoy Effect प्रेजेंट है, only after completion of all process from the top level the further level ready queues will be scheduled, ठीक है। और फिक्स्ड प्रायोरिटी Pre-emptive Scheduling लगी हुई है इन तीनों क्यूज़ में, ठीक है। तो दो टाइप की शेड्यूलिंग है यहाँ, विद इन क्यू एक पर्टिकुलर क्यू भी एक शेड्यूलिंग लगी हुई है, और अगर मैं बोलूँ इंटर क्यू, इंटर क्यू भी शेड्यूलिंग लगी हुई है, ठीक है। तो ये हमारा था M L Q, multi level queue scheduling, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट है, I don't think maybe कभी यूज़ हुआ होगा, आज की डेट में ये यूज़ नहीं होता। एक बेटर वर्जन इसका, ठीक है, इसका एक मैं बोल सकता हूँ टू डॉट ओ वर्जन इसका है मल्टी लेवल फीडबैक क्यू। अब मल्टी लेवल फीडबैक क्यू को डिस्कस करते हैं, जो कि थोड़ा सा जो इसके अंदर Convoy Effect, इतना तगड़ा Convoy Effect है, जो स्टारवेशन की सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है इसमें, उसको थोड़ा सा ओवरकम करने की कोशिश करेगा, ठीक है। अब हम डिस्कस करते हैं मल्टी लेवल फीडबैक क्यू, ठीक है। अब हम डिस्कस करते हैं multi level, multi level queue scheduling. अब यार इसको देखोगे ना, ये आजकल यूज़ होती हैं, ठीक है। और मैं इसमें बोलूँ तो ये एक यूज़र डिफाइंड है थोड़ी सी, मैं अभी डिस्कस करते हैं कैसे यूज़र डिफाइंड है। ये बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल टाइप की एल्गोरिथम है। इसमें भी आपके डिफरेंट क्यूज़ होते हैं, ठीक है, मल्टीपल सब क्यूज़ यहाँ भी होते हैं, क्यूज़ में हमने डिवाइड किया हुआ है। बट एक बड़ी चीज़ होती है इसमें कि हम जो ये डिफरेंट क्यूज़ बनाई थी हमने, ठीक है, इस क्यूज़ में हम प्रोसेस, अब हम जैसे पिछले जो एम एल क्यू के अंदर हम क्या डिस्कस कर रहे थे, एम एल क्यू के अंदर हम ये डिस्कस कर रहे थे कि अगर एक प्रोसेस को स्टार्टिंग में ही मैं एस पी या आई पी या बेसिकली बी पी क्यू में डालता हूँ, ठीक है, स्टार्टिंग में ही मैं इनमें डाल देता हूँ, उसके बाद ये, ये एक अपनी ही क्यू में स्केड्यूल होती रहती है, दूसरी क्यू में मूव नहीं करती है, यानी कि एस पी क्यू की कोई प्रोसेस या सिस्टम प्रोसेस कोई इंटरेक्टिव क्यू में नहीं जाएगी, ठीक है। ऐसे ये इनमें कोई भी अटैचमेंट ऐसी नहीं होती, ये मूव नहीं कर सकती विद इन क्यू। तो इस केस में हमने क्या किया, इसको थोड़ा ऑप्टिमाइज करने की कोशिश करी। हमने क्या किया कि बहुत सारी क्यू तो अभी भी हैं, बट ये अलाउड है दूसरी क्यूज़ में जाने के लिए, ठीक है। तो प्रोसेस जो है वो इंटर क्यू मूवमेंट अलाउड है इसमें, मैं लिख देता हूँ।
ठीक है, मेरा आइडिया क्या है? मेरा आइडिया इसमें ये है कि मैं सेपरेट करूंगा प्रोसेसेस को based on their burst time, ठीक है, यानी कि जो ज़्यादा टाइम ले रही होंगी, ठीक है, चलते चलते जो मतलब रेडी क्यू में है प्रोसेसेस जो ज़्यादा टाइम ले रही होंगी उनको मैं लोअर क्यू में मूव करता जाऊंगा करता जाऊंगा। और जो ज़्यादा बेसिकली इंटरेक्टिव प्रोसेस होंगी, जो ज़्यादा आईओ कर रही होंगी या फिर यूज़र इंटरवेंशन जिसमें चाहिए, उनको मैं ऊपर वाले क्यू में मूव करता रहूँगा, ठीक है। तो इसमें हम लिख देते हैं कि हम सेपरेट कर रहे हैं प्रोसेसेस को बेस्ड ऑन बीटी। कैसे? जो ज़्यादा टाइम ले रही होगी, जिसका बीटी ज़्यादा होगा, उसको मैं लोअर क्यूज़ में मूव कर दूंगा, ठीक है। और जो कि आईओ बाउंड प्रोसेसेस होंगी, आईओ बाउंड या फिर इंटरेक्टिव प्रोसेस होंगी। इंटरेक्टिव प्रोसेस का मतलब है कि वो बेसिकली हर थोड़ी देर बाद वेट वेट पे चली जा रही होंगी, क्यों उसको अब ये ये यूज़र इनपुट चाहिए, अब ये यूज़र इनपुट चाहिए, यूज़र एंटर दबाए, नेक्स्ट दबाए, कुछ ऐसा कुछ कुछ होगा। उनको मैं हायर प्रायोरिटी में रखूँगा। अब हायर प्रायोरिटी में हम ऐसी प्रोसेस को क्यों रख रहे हैं? क्योंकि देखो, आपने सिस्टम ऑन किया, आपने सिस्टम ऑन किया और आपने कोई प्रोग्राम चलाया, अब बाकी जो सिस्टम प्रोसेस या फिर मैं बोल सकता हूँ कि जो बैकग्राउंड प्रोसेस है उनको ज़्यादा सीपीयू टाइम मिल रहा है, आपने जो एप्लीकेशन लॉन्च करी है उसको टाइम नहीं मिल रहा है। तो कितनी वियर्ड सिचुएशन होगी कि आप जो यूज़र बैठा है, यूज़र स्पेस में जो काम कर रहा है, उसको एक ऐसे OS पे काम करना पड़ रहा है जो कि उसकी सुन ही नहीं रहा, ठीक है, उसकी प्रोसेस को सीपीयू टाइम दे ही नहीं रहा, ऐसे OS पे कोई काम नहीं करना चाहेगा, राइट। तो जो इंटरेक्टिव प्रोसेस है उनकी प्रायोरिटी हम बढ़ा जाते हैं और उनको ऊपर वाली क्यूज़ में मूव कर देते हैं, ठीक है। और अब इसमें एक और चीज़ है, अब एक क्वेश्चन बन सकता है आपका और बनना चाहिए, वो ये कि अब क्योंकि हमने बोला कि जो जिनका बीटी ज़्यादा है उनको मैं लोअर क्यूज़ में मूव करता रहूँगा, इससे एक प्रॉब्लम आएगी, वो ये प्रॉब्लम है कि लोअर क्यूज़ में मूव होती गई होती गई। अब आप बोलोगे भैया अभी भी तो इसके अंदर Convoy Effect आ सकता है, लोअर क्यूज़ में मूव कर रही है प्रोसेस, ठीक है, ऊपर वाली प्रोसेस को ज़्यादा टाइम मिल रहा है, लोअर क्यू में जो प्रोसेस चलेगी वो स्टारवेशन में जा सकती हैं, बिल्कुल जा सकती हैं। उसके लिए मैं एक मेथड यूज़ करता हूँ जो कि हमने priority scheduling में डिस्कस किया था, जिसका नाम है एजिंग। तो जो जो सी प्रोसेसेस जो होंगी वो लोअर क्यू में जाती रहेंगी, उसको मैं एक पॉइंट के बाद एजिंग मेथड यूज़ करूँगा, और लोअर जो प्रोसेसेस होंगी, लोअर प्रायोरिटी प्रोसेसेस जो होंगी, उनकी प्रायोरिटी इंक्रीज करता जाऊंगा, ठीक है। तो इस तरीके से मैं एजिंग की मदद से प्रिवेंट करूंगा स्टारवेशन को, ठीक है। यहाँ पर कोई एजिंग का मेथड यूज़ नहीं हो रहा था, क्यों? क्योंकि जो MLQ था, MLQ के अंदर Ageing technique यूज़ ही नहीं कर सकते थे हम, क्योंकि जो विद इन टू क्यूज मूवमेंट ही नहीं थी, इंटर क्यू मूवमेंट ही नहीं थी। अब यहाँ पे इंटर क्यू मूवमेंट है तो हम इसको यूज़ कर पा रहे हैं इस मेथड को, ठीक है। तो इस केस में मैं बोलूँ तो ये ज़्यादा फ्लेक्सिबल है। अब इसकी सारी करेक्टरिस्टिक्स सुन लो, ठीक है, फिर एक एग्जाम्पल बनाएंगे इसका हम कि कैसी दिखेगी ये, ठीक है। और फ्लेक्सिबल है तो मैं बोल सकता हूँ कि ये कॉन्फ़िगरेबल है।
ठीक है, कॉन्फ़िगरेबल है कि आप जिस टाइप का OS डिज़ाइन कर रहे हो, आप जिस टाइप का OS डिज़ाइन कर रहे हो उस हिसाब से आप इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हो। कैसे आप ये चूज़ कर सकते हो कि कौन सी प्रोसेस को मुझे बेसिक लोअर प्रायोरिटी पे भेजना है, एजिंग कितनी देर में करनी है, यानी कितने कितने इंटरवल में उनका प्रायोरिटी बढ़ानी है, इंटरेक्टिव प्रोसेस को सबसे टॉप पे रखना है, सिस्टम प्रोसेस को सबसे टॉप पे रखना है, या क्या करना है, बैकग्राउंड प्रोसेस की क्या आपको थीम रखनी है कि उसको कितनी प्रायोरिटी देनी है आपको, ये सब आप यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर सकते हो। अब अगर मैं एक sample basically sample M L F Q design बना के दिखाऊँ आपको, बना के क्या दिखाएंगे आपको, नोट्स में दिखाते हैं सीधा, तो वो ऐसा कुछ दिखेगा। ये देखो ध्यान से, सबसे पहली क्यू थी, अब मैंने क्या करा, इसमें भी आर आर लगाई, दूसरी वाली में भी आर आर लगाई, तीसरी क्यू में भी आर आर लगाई, चौथी में मैंने FCFS लगा दी। ठीक है, ज़्यादा मेहनत नहीं करते हैं, FCFS लगा देते हैं। अब पहले वाले का जो टाइम क्वांटम था मैंने टू सेकेंड रखा, दूसरे का फोर एंड तीसरे का एट, उसके बाद मैं FCFS से करूँगा। अब मान लो कोई प्रोसेस आती है तो सबसे पहले इस वाली क्यू में आएगी। अब इमेजिन कि इसका बर्स्ट टाइम जो था वो टू से ज़्यादा था, अगर टू से ज़्यादा होगा तो क्या होगा, वो नेक्स्ट क्यू में मूव कर जाएगी, ठीक है, वो नेक्स्ट क्यू में मूव कर जाएगी। अगर वो टू से कम है यानी कि टू सेकंड में ही वो प्रोसेस एग्जीक्यूट हो जाती है तो सिंपली हम यहाँ से एग्जिट कर जाएंगे, वो प्रोसेस एग्जिट कर जाएगी। अब इससे क्या फ़ायदा हो रहा है, जो लोअर बर्स्ट टाइम वाली प्रोसेसेस हैं, ठीक है, जो लोअर बर्स्ट टाइम वाली प्रोसेसेस हैं वो स्टार्व नहीं हो रही हैं, उनके अंदर कोई स्टार्वेशन नहीं हो रही है। रीज़न बीइंग, मान लो कोई एक एक सेकंड में चलने वाली प्रोसेस थी, राइट, लोअर बर्स्ट टाइम था उसका, वो स्टार्टिंग में ही मेरी एग्जिट कर जाएगी, उसको मौका मिल जाएगा। अब मान लो थोड़ा सा बर्स्ट टाइम ज़्यादा है किसी प्रोसेस का, अब ज़्यादा है तो वो नेक्स्ट क्यू में भूल जाएगी। तो अब भाई बोल रहे हैं हम कि यार प्रोसेस तो दो सेकंड में नहीं चल पाई, चार सेकंड देते हैं तेरे को, तो चार सेकंड में चलने की कोशिश करेगी। अब वो चार सेकंड में भी नहीं चली तो आठ सेकंड, आठ सेकंड में भी नहीं चली। अब मैं और भी फर्दर क्यूज ऐड कर सकता था इसमें, ये छोटा सा डिज़ाइन है, एक सैम्पल डिज़ाइन है, ठीक है। तो अब मैंने क्या करा, FCFS लगा दी, ठीक है। अब FCFS की तरह अब आप काम करो अपना। अब इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, मल्टीपल चांसेस दे रहा हूँ किसी एक प्रोसेस को कि अलग-अलग टाइम क्वांटम के हिसाब से वो एग्जीक्यूट हो सकती है, अगर नहीं होती है तो FCFS में स्केड्यूल कर देता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से ये डिज़ाइन होती है, तो ये एक सैम्पल डिज़ाइन बोल सकता हूँ मैं इसका, ठीक है। अब बात करते हैं यार, इसमें एजिंग वाली जो बात करी थी उसको देख लेते हैं कि एजिंग हम क्यों यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि कोई ऐसी प्रोसेस हो सकती है पी वन, इसका बर्स्ट टाइम एज ज़्यादा हो तो वो पहली क्यू से भी निकल जाए, दूसरी क्यू से निकल जाए, चौथी क्यू से भी निकल जाए, इस क्यू में जब पहुंच जाएगी तो उसके बाद इसको स्टारवेशन फील होगी, राइट, स्टारवेशन फील होगी एज इन की अब उसको FCFS की तरह शेड्यूल किया जा रहा है, ठीक है। तो इसको मैं अगर इसको ओवरकम करना चाहता हूँ, एजिंग का मेथड यूज़ कर रहा हूँ मैं, प्रायोरिटी बढ़ा दूंगा, ठीक है। और प्रायोरिटी बढ़ाने के बाद मैं एक तरीका यूज़ कर सकता हूँ इसमें कि मैं प्रायोरिटी बढ़ाने के बाद इसको अप ऊपर मूव कर सकता हूँ प्रोसेस को, तो मतलब ये कॉन्फ़िगरेबल है, ये एक सैंपल डिज़ाइन है, ठीक है, एक सैंपल डिज़ाइन है, ये एक बेसिकली नॉर्मल से OS में यूज़ कर सकते हैं हम इसको। अब मैं मैक में भी बोलूँ तो MLFQ use होती है उसमें, और डिफरेंट टाइप की प्रायोरिटी और कुछ कुछ लगा के वो बेसिकली इसको इम्प्लीमेंट करते हैं, ठीक है। तो इसको अगर मुझे एक डिफाइन करना हो ना कि एक MLFQ multi level feedback queue scheduler कैसा दिखेगा या कैसा उसके पॉइंट होंगे, तो मैं तीन चीज़ें उसमें डिस्कस करूँगा। डिस्कस करते हैं कि जो डिज़ाइन होगा, design of MLFQ, उसके क्या क्या पॉइंट्स होंगे। पहला पॉइंट होगा कि नंबर ऑफ क्यूज़ कितने रखूँ, ठीक है। जो डिज़ाइनर होगा वो डिसाइड करेगा कि मेरे जो OS है वो उसकी क्या रिक्वायरमेंट है, उस हिसाब से नंबर ऑफ क्यूज़ कितने होंगे। दूसरा कि हर क्यू में Scheduling Algorithm कौन सी लगेगी इन ईच क्यू। तीसरा होगा कि एक मेथड ये डिटरमाइन करने के लिए कि मैं प्रोसेस को अपग्रेड कैसे करूंगा, किसी प्रोसेस को हायर प्रायोरिटी क्यू में अपग्रेड कैसे करूंगा, ठीक है। Method to upgrade a process to a higher queue, ठीक है। इसका एक मेथड हमने डिस्कस किया, एजिंग का यूज़ कर सकता हूँ मैं, एजिंग यूज़ करूंगा तो प्रायोरिटी बढ़ा दूंगा, प्रायोरिटी बढ़ा दूंगा तो दूसरी ऊपर वाले क्यूज़ में उनको मूव करता जाऊंगा। तो मैं बोल सकता हूँ कि विद इन जो इंटर क्यू, इंटर क्यू मैं priority scheduling लगा सकता हूँ, ठीक है। एक फ्लेक्सिबल priority scheduling की नीचे से मैंने जैसे जैसे एजिंग होती जा रही है किसी प्रोसेस की, कोई प्रोसेस FCFS में फंसी हुई है, हर पंद्रह मिनट बाद मान लो उसका जो प्रायोरिटी है, प्रायोरिटी का काउंटर बढ़ता जा रहा है, तो उस केस में एक मेथड ये मैंने डिसाइड कर लिया, अब मैं उसको अपर क्यूज में मूव कर दूंगा, ठीक है। ये एक मेथड हो गया। चौथा डिटर्मिनेशन है कि मैं प्रोसेस को डिमोट कैसे करूंगा, इसका क्या मेथड होगा। डिमोट करने का यहाँ पे जो मेथड यूज़ हो रहा था वो यही हो रहा था कि पहले दो सेकंड बाद देख रहा था मैं, दो सेकंड में एग्जीक्यूट हो रही है कि नहीं, फिर इधर डिमोट कर दिया मैंने उसको, फिर इधर डिमोट करा, इधर डिमोट करा, ऐसे करके हमने यहाँ पे एक तरीका लगा रखा था। तो ये एक सैंपल है, ठीक है, ये एक सैंपल है, ऐसे कुछ भी किसी भी टाइप की मैं फ्लेक्सिबली डिज़ाइन कर सकता हूँ, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट मेरा होगा कि कोई भी प्रोसेस आई, मान लो प्रोसेस पी वन आई, वो किस क्यू में जाएगी सबसे पहले, in which queue it will be pushed. तो सबसे पहले किस क्यू में जाएगी, मैं ऐसा हो सकता है कि कुछ मैं ऐसा डिज़ाइन करूँ कि सबसे पहले उसको टी क्यू में भेज दूँ, ठीक है, एरो भी बने हुए हैं ना स्टार्टिंग में, इधर भी मैं भेज सकता हूँ, या कोई ऐसी प्रोसेस है मुझे पता है ये बहुत ही मतलब सुस्त प्रोसेस है, तो सबसे पहले मैं सीधा ही उसको FCFS में भेज दूँ। तो इस टाइप की फ्लेक्सिबल थिंग्स मैं कर सकता हूँ। तो एक MLFQ को डिज़ाइन करने के ये पांच बेसिकली मैं बोल सकता हूँ पॉइंटर्स हैं कि ये पांच चीज़ें सोच के कोई बंदा MLFQ की जो एक Scheduling Algorithm है उसको डिज़ाइन करेगा अपने पर्टिकुलर OS को रिलेटेड। मतलब मैं कोई OS बना रहा हूँ तो मैं ये सब पॉइंट्स को दिमाग में रखूँगा एक MLFQ design बनाने के लिए, ठीक है।
तो अब मैं देख सकता हूँ इसमें एजिंग का यूज़ कर रहा हूँ, तो मैंने थोड़ा कोशिश करी स्टारवेशन को रोकने की, ठीक है। तो ये इस टाइप की मेरी दो टाइप की मल्टी लेवल क्यूज़ हो गई जो हमने डिस्कस करी। अब इंपॉर्टेंट चीज़ एक डिस्कस करते हैं, वो है यार इसमें ना कंपैरिजन करते हैं हम, कंपैरिजन करते हैं हम इन चारों पाँचों Algorithms का। जितनी भी हमने एल्गोरिदम करी इसका हम कंपैरिजन करते हैं। अब कंपैरिजन कुछ इस तरीके से होगा कि हमने चार चीज़ें देख ली हैं, चार चीज़ों पे हम डिसाइड करेंगे कि डिज़ाइन किसका कैसा है, प्रीएम्पशन हो रही है नहीं हो रही है, या Convoy Effect कितना है, ओवरहेड कितना है, इस पर हम डिसाइड करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं F C F S. F C F S में क्या है, इसका डिज़ाइन एकदम सिंपल है, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, ठीक है, क्यू की तरह इंप्लीमेंट कर दो, ईजी। प्रीएम्पशन इसमें नहीं होती, ठीक है। अब आपके लिए क्वेश्चन है कि FCFS का प्रीएम्प्ट वर्जन क्या होता है, या बताओगे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ इसको, FCFS का प्रीएम्प्ट वर्जन क्या होता है, पिछले लेक्चर में बताया मैंने इसको, ठीक है। Convoy Effect इसमें होता है, Convoy Effect इसमें ज़बरदस्त होता है, क्योंकि सबसे पहले हमने जो Convoy Effect डिफाइन किया था आपको FCFS की मदद से ही किया था, ठीक है। इसमें कोई अगर पहली प्रोसेस जिसका बर्स्ट टाइम सबसे ज़्यादा है वो सबसे पहले स्केड्यूल हो गई तो बाकी प्रोसेस वेट करती रह जाएंगी। ओवरहेड इसमें है कोई? इसमें कोई ओवरहेड नहीं है, क्योंकि इसमें कोई प्रीएम्पशन नहीं है तो ओवरहेड भी नहीं है, कंटेक्स्ट स्विचिंग होती ही नहीं है, एक बार पी वन मिल गई तो मिल गई बस, ठीक है। अब हम आते हैं दूसरी Scheduling algorithm पे जो कि S J F shortest job first. अब ये कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स कैसे है, इसमें बी टी की एस्टिमेशन मुश्किल थी, हमने डिस्कस किया था, नियरली इम्पॉसिबल है कि राइट बी टी कैलकुलेट करना किसी प्रोसेस के लिए, तो इसलिए कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन है इसका, ठीक है। प्रीएम्पशन इसमें भी नहीं होती, Convoy Effect होगा इसके अंदर। क्यों होगा Convoy Effect? क्योंकि जब टी इक्वल टू ज़ीरो पे अराइवल टाइम जिसका ज़ीरो है वही सबसे पहले ज़्यादा बी टी वाली आ गई प्रोसेस, तो वो एक बार स्केड्यूल हो गई तो हो गई, राइट, हो गई तो हो गई, क्योंकि इसमें प्रीएम्पशन नहीं है तो जो पी टू मान लो कोई कम बी टी वाली आती भी है तो हम उसको स्केड्यूल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे कोई प्रीएम्पशन नहीं है, ठीक है। ओवरहेड यहाँ पर भी नहीं है, जिसके अंदर प्रीएम्पशन ही नहीं है तो ओवरहेड कैसे होगा, राइट। अब इसका प्रीएम्प्ट वर्जन जो है वो भी कॉम्प्लेक्स तो है ही, बीटी एस्टिमेशन तो इसमें भी करना ही पड़ता है, बट इसके अंदर प्रीएम्पशन होता है, ठीक है, प्रीएम्पशन होता है, तो प्रीएम्पशन होने की वजह से इसमें Convoy Effect ना नेग्लिजिबल होता है, होता ही नहीं है, क्योंकि ये एक ऐसी बेसिकली एल्गोरिथम है जिसके अंदर एवरेज वेटिंग टाइम सबसे कम ही रहता है, क्योंकि जो सबसे कम बीटी वाली जॉब है उसको हम जैसे ही सबसे कम बीटी वाली जॉब आती है मैं उसको स्केड्यूल कर देता हूँ, उससे कम बीटी वाली जॉब आती है तो मैं उस वाले को प्रीएम्प्ट करके नेक्स्ट वाली को स्केड्यूल कर देता हूँ, तो इसमें Convoy Effect नहीं होता, ठीक है। उसके बाद ओवरहेड इसमें होता है, येस ओवरहेड होता है, प्रीएम्पशन है तो ओवरहेड कैसे नहीं होगा, कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग तो होगी यहाँ भी। अब आते हैं priority scheduling, कॉम्प्लेक्स ये भी है, ठीक है। कॉम्प्लेक्स कैसे है ये, प्रायोरिटी डिसीजन लेना, किसी भी प्रोसेस से रिलेटेड प्रायोरिटी कैसे निकालूं मैं, वही बात है ना कि कोई प्रोसेस आई तो मैं क्यों दूं उसको ये प्रायोरिटी, ये भी अपने आप में एक डिसीजन टेकिंग वाली बेसिकली काम है, बेसिकली काफ़ी इंपॉर्टेंट काम है ये कि कैसे मैं प्रायोरिटी, राइट प्रायोरिटी किसी प्रोसेस को कैसे दूँ, ठीक है। उसके बाद प्रीएम्पशन इसमें नहीं होती, नॉन प्रीएम्प्टिव वर्जन है ये, क्योंकि प्रीएम्पशन नहीं है, Convoy Effect होगा। Convoy Effect तो इसमें हमने देखा था हैवी Convoy Effect था, इसमें Indefinite waiting हो रही थी। उसके बाद ओवरहेड इसमें नहीं होगा, नॉन प्रीएम्प्टिव है।
इसका प्रीएम्प्टिव वर्जन देख लेते हैं, कॉम्प्लेक्स ये भी है, ठीक है, सेम रीज़न, प्रायोरिटी कैसे बताएंगे, प्रीएम्पशन होता है इसमें, Convoy Effect भी होगा इसके अंदर, ठीक है, वही जो जो ज़्यादा प्रायोरिटी की जॉब आ रही है वो शेड्यूल हो जा रही है, लो प्रायोरिटी वाली बेचारी वेट ही कर रही है, स्टार्वेशन है, राइट। ओवरहेड, ओवरहेड इसमें होगा, बिल्कुल होगा, प्रीएम्प्टिव वर्जन है। अब आ जाते हैं राउंड रॉबिन में। राउंड रॉबिन में सबसे ज़्यादा एक बढ़िया जो क्वालिटी है वो ये है, इसमें रिस्पॉन्स टाइम कम होता है। किसी प्रोसेस को जल्दी से एक बार तो एटलीस्ट सीपीयू मिल ही जाता है, क्योंकि राउंड रॉबिन चल रहा है तो रिस्पॉन्स टाइम इसमें सबसे कम होता है। तो बोलें कि सबसे बड़ा एक एडवांटेज जो आर आर एल्गोरिथम का है वो ये कि रिस्पॉन्स टाइम सबसे कम होता है इसमें। उसके बाद हम आते हैं, ये एक सिंपल डिज़ाइन है, हमने देखा था, सिंपल सा एक ब्लॉक डायग्राम था, उससे सिंपली हो जाती है। I hope आपने अब तक इंप्लीमेंट करके देखी होगी। कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ कि किस किस ने ये सारी एल्गोरिथम इंप्लीमेंट कर ली। मेरे ख्याल से Babbar भैया ने इतना तो आपको सिखाई दिया होगा कि सारी एल्गोरिथम इंप्लीमेंट कर सकते हो आप, डेटा स्ट्रक्चर इतने पढ़ लिए हैं आपने, ठीक है। अब प्रीएम्पशन इसमें होती है, यस प्रीएम्पशन इसमें होती है। टाइम क्वांटम होता है, उस टाइम क्वांटम में अगर वो प्रोसेस एग्जीक्यूट नहीं हुई तो हम प्रीएम्प्ट करके दूसरी जॉब को ले लेते हैं। उसके बाद Convoy Effect, इसमें Convoy Effect नहीं होता क्योंकि स्टारवेशन इसमें नहीं होती, प्रोसेस बेसिकली प्रोसेस को सीपीयू मिल जाता है थोड़ी थोड़ी देर बाद, ठीक है। ओवरहेड, ओवरहेड इसमें होता है, कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग है तो ओवरहेड होगा ही। M L Q, M L Q हमने डिस्कस किया, कॉम्प्लेक्स है, ठीक है। बेसिकली हम क्यूज़ को ही डिवाइड कर दे रहे हैं, तीन सेपरेट क्यू बनाई हमने, फिर देखना कि कौन सी प्रोसेस कौन सी क्यू में जाएगी, कॉम्प्लेक्सिटी हाई है इसमें। प्रीएम्पशन इसमें होता है, क्यों? क्योंकि कोई हाई प्रायोरिटी जॉब है, हमने डिस्कस किया था अभी कि हाई प्रायोरिटी जॉब आई, इंटरेक्टिव प्रोसेस आई, तो बैच प्रोसेस को मैं प्रीएम्प्ट कर दूंगा। उसके बाद Convoy Effect इसमें होता है, हाई प्रायोरिटी की जॉब आए जा रही है, लो प्रायोरिटी को कभी टाइम ही नहीं मिल रहा, सीपीयू टाइम ही नहीं मिला, ठीक है, स्टारवेशन हो जाएगी इसमें ऑब्वियसली। ओवरहेड इसमें भी है, कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग हो रही थी। सिमिलरली MLFQ की बात करूँ तो कॉम्प्लेक्स ये भी है, प्रीएम्पशन इसमें भी होती है, Convoy Effect इसमें है, बट हम Convoy Effect को थोड़ा कम कर रहे हैं। कम कैसे कर रहे हैं? एजिंग के द्वारा। एजिंग का यूज़ करके हम Convoy Effect को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो यार कुछ भी मैं बोलूँ तो एलिमिनेट तो नहीं होता। अगर हम आगे डेडलॉक पढ़ेंगे कि हम डेडलॉक को अवॉइडेंस की, प्रिवेंशन की तरीके भी पढ़ेंगे, बट तब भी कोई मतलब ऐसा नहीं है कि इंप्लीमेंटेशन प्रॉब्लम होती है, कुछ ना कुछ डेडलॉक हो ही जाता है। हैंग तो आपका कंप्यूटर होता ही है, चाहे कितनी ही अच्छी स्पेसिफिकेशन हो, राइट। तो इसलिए हम इसमें Convoy Effect भी कुछ कुछ होता है, बट उसको एजिंग का यूज़ करके कम करने की कोशिश करते हैं। ओवरहेड इसमें भी होगा, कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग तो इसमें भी है। तो इस तरीके से अब हमने इन सारी अब तक जितनी इंपॉर्टेंट Algorithms थी CPU Scheduling की, वो हमने डिस्कस कर ली है, ठीक है, सारी डिस्कस हो गई है। कमेंट सेक्शन में बताना आपको कैसा मज़ा आया कि नहीं इनको डिस्कस करने में, और हाँ ये भी ज़रूर बताना है कि इंप्लीमेंट किस किस ने करी, ठीक है। इनको सबको इंप्लीमेंट करो, इंप्लीमेंट करो और इंप्लीमेंट करो, बड़ा मज़ा आएगा इसको इंप्लीमेंट करने में ना। तो इंप्लीमेंट कर लोगे, आपके दिमाग में भी बैठ जाएंगी, आपसे कोई सामने से इंटरव्यू में पूछेगा भी तो आप हर एक में क्या क्या होता है वो भी बता पाओगे, ठीक है। तो इसी के साथ CPU Scheduling यहीं पे ख़त्म होती है। अब हम आगे नेक्स्ट लेक्चर्स में पढ़ेंगे कंकरेंसी के बारे में। धन्यवाद।